गुड बॉर्णी अलाफ्यू रिवीजन सीरीज में पिछले दोहे में हमने आपको अध्यास के लिए कुछ कुस्षन दिये हैं आज हम दूसरा दुवाद शुरू करेंगे जिसमें हम आपको कुछ कुस्षन बता रहे हैं जिनका हम पिर से अध्यास करेंगे जैसे इस दोहे के आखार पर लक्षमण के सुभाव की इसे स्ताइन लिए बाला को लिगर्धों नहीं कुछी में पड़िक कलरकार का नाम लिए कि खुत्रिय कुलतुर्पि किस्टे कहा चैए और क्यों परशुराम ने अपना परिजह किस रूप में लिया हम परशुराम lively हराम किस रूप में करते हैं किसने इस धर्दी को राजाओं से चरदिट कर दिया और इस काव्यांस के आधार पर परशुराम की चारित्रिक विशेश्टाएं लिखे इस प्रकार इनके आंसर जो है हम देखेंगे तो पहला कुछ से देखेंगे इस दोहे के आधार पर लक्षमन के सभाव की विशेश्टाएं बताईए तो आपको लिखना है कि दोहे के आधार पर लक्षमन वाक पटु है बोलने में निपुण है निर्वीक है वह अस्त्र शस्त्र चलाने के साथ साथ शब्दवान में भी निपुण है वह व्यंग बचनों से परशुराम का मुकाबला करते हैं और धनुष को पुराना कहकर उसका मजाक उड़ाते हैं फिर दूसरा है बालक बोली बधाओं नहीं तोही में प्रयुक तलंकार का नाम लिखिये तो पिछले बर्स हमने आपको बताया था यहाँ पर बाकी आवरित्ति के कारण अनुप्राश अलंकार का प्रयुक दिखाई देता है फिर तीसरा है खत्री कुल द्रोही किसे कहा गया है और क्यों तो खत्री कुल द्रोही परशुराम को कहा गया है क्योंकि उन्होंने खत्रीयों का खत्री जाती का बिरोध किया था फिर अंगला कुश्चन है परशुराम ने अपना परिचय किस रूप में दिया तो परशुराम ने अपना परिचय महाक्रोधी, बाल ब्रहुमेचारी, खत्री कुल द्रोही, ब्राहुमनों के समर्थक सहस्त्रा बाहु का संघार करने बाले यनि सहस्त्रा बाहु के संघारक के रूप में दिया फिर पाचवा कुस्चन है परशुराम अपने फर्षे का गुणगान किस रूप में करते हैं तो परशुराम अपने फर्षे का गुणगान करते हुए कहते हैं कि मैंने इस फर्षे से सहस्त्रा भाव की भुजाओं का भेदन किया था और यह मेरा परसा इतना घोर है, इतना कठोर है कि गर्व में पल रहे शिश को भी मार देने बाला है फिर कुस्च नमबर 6 किस ने इस धर्ती को राजाओं से रहित कर दिया तो परशुराम ने इस धर्ती को राजाओं से रहित कर दिया सहस्त्रा बाहु का उलेख बार बार आया है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ सहस्त्रा बाहु एक राजा था जो शिकार खेलते हुए अपने सेना के सहित दलवल के सहित महर्शी जमदगनी के आश्रम के निकट से गुजरता है महर्शी जमदगनी परशुराम के पिता थे उनके पास कामधेन उगाय थी जो हर आकांक्षा को हर अपेक्षा को पूर्ण करती थी सहस्त्रा बाहु अपनी सेना के सहित वही ठहर जाता है और महर्शी शे आगरह करता है कि वह उसे और उसकी सेना को भोजन इत्यादी कराए तो कामधेन जो है सभी अपेक्षाओं को पूर्ण करती थी तो महर्शी जमदग्नी ने कामधेन उसे याचना की और पूरी सेना को उन्होंने भोजन कराया तब सहास्त्रा बाहु के मन में यह विचार आता है कि यह गाय तो मेरे यहां होनी चाहिए और वह बल पूरवक महर्शी के बिरोध करने पर भी कामधेन उगाय को लेकर अपने राज्ज चला जाता है अब परशुराम आश्रम में वापस आते हैं तो जमदग्नी ने उन्हें पूरी बात बताई तो वह सहस्त्रा बाहु के पास जाते हैं और अपने फरसे के द्वारा सहस्त्रा बाहु की हजार भुजाओं का भेदन करते हैं सहस्त्रा बाहु का बध करते हैं और कामधेन को लेकर अपने आश्रम वापस आ जाते हैं तब सहस्त्रा बाहु के सो पुत्र थे वो परशुराम की अनुपस्थिती में आश्रम में आक्रमन कर देते हैं और महर्शी जम्दगनी का बध कर देते हैं परशुराम को जब यह पता चलता है तो उन्होंने संकल्प किया कि इस धर्ती पर मैं ख्षत्री वीर होने ही नहीं दूँगा और कहा जाता है कि परशुराम ने 21 बार इस धर्ती को राजाओं से रहित कर दिया राजाओं से हिन कर दिया तो परशुराम ने इस धरती को इस धरा को राजाओं से रहित किया ये लिखने की आवश्यक्ता नहीं है आपकी जानकारी के लिए है फिर कुस्टन नंबर सेविन इस काब्यांश के आधार पर परशुराम की चारित्रिक विसेस्ताएं बताए यदि ऐसा पूछा जाता है तो आपको लिखना है कि परशुराम महा क्रोधी थे वह अपमान सहन नहीं कर सकते थे वह क्रोध में आकर अपनी भाशा पर नियंतरन भी नहीं रख पाते थे और वह अपने परशे से गर्भ में पल रहे सिसु को भी कि मार देने की बात कहकर अभाद्रता का अशिष्टता का परिचे देते हैं इस प्रकार इसे के बल पुद्ध कॉपी में जहां पहले कुष्चन आप लिखने हैं तो ये कुष्चन जो है बनी आपको लिखना है आंसर लिखने की आवश्यक्ता नहीं है इसे के बल पुद्ध सुना है